वाहे गुरुजी का खाल सा वाहे गुरुजी की फते मंजाबी ओडी बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोत्यानों मेरे स्तांतरकार वल्लों प्यार परी साथ शिर्यकाल अज असी गदरी बाबे कौन सान किताब दा अगला पाग पड़न जा रहे हैं पना नंबर 118 प्रशन तोहाड़ा कैन दा की पाव ए है कि हालत कोई भी होवे कुछ ना करन नानों कुछ करके हार जाना हमेशा ही द्रोस्त अते वाजिब हुंदा है उतर नहीं तुसी गल्ट समझ ले इस तरह सोचना एक गुंजलदार मसले नू हदों वद सरल बना के देखना है देखो मान लवो तुसी किसे दुश्मन राज नू और टाउं दा कार्ज मिथ्या होयाई आते इस दे वास्ते कई पद्रां दे त्यारियां दे अमल विच जुटे होए हो तो हड़ी सफलता जां असफलता दा निरना निरा पुरा तो हड़ीयां त्यारियां उत्ते ही निर पर नहीं करदा एह एक पक है दुज्या पक दुश्मन दी बार मुखी हालत जांदशा है पाव उस विशेश मौके दुश्मन नू अंदरुनी अते बहरुनी पक्षों के वो जिए अस्तितियां दा सामना करना पैर हाई बाहर मुखी हालत उस लई किन्नी कू साजगार जां किन्नी कू गैर साजगार हन आम नेम वजों जदो बाहर मुखी हालतां दुश्मन लई मुआफक होन उदों उसनू हराणा मुकाबलतन अखा हो जांदाई इस दे उल्ट जदो हालतां उसले गैर मुआफक होन ओधों उसनू टोणा सौखा होनदाई होर वद सौखे अते सपष्ट शब्दां विच गाल किती जावे ता जदो दुश्मन अंदरूनी जा बहरूनी विरोधां अते बखेड़यां विच फस्या होनदाई उस दी हालत पतली उन्दी है अते उस लते चोट करन्दा एह सुनारी मौका होनदाई पर जदो ओऊ विरोधां अते बखेड़यां तो मुकाबलतन सुर्खरू होनदाई ता ओऊ मुकाबलतन बेतर अते मजबूद हालत विच होनदाई अते उस वेले उस दी बगावतनू ताखत नाल कुजल देन दी समरथा जादा हुन दीया सो एन कलाबी ताखतां सामने दोरा कार्ज हुन दाई इक पासे उन्नाने कई पद्रां उत्ते अपणिया त्यारियां वाल पूरा त्यान देना हुन दाई अते दूजे पासे दुश्मन दी हालत उत्ते ताडवी नजर रखनी अते चोट करनली योग मौके दी पशान करनी हुन दीये सरदार जगजीत सिंग लिख दे हन किसे देश दी जनता दी मर्जी दे ब्रुद केवल फोजी ताक्त दे आसरे कायम रखे होए बदेशी राज रेत दिया कंदा वांगू बारों दिसन नो मजबूत जाप दे हन पर जदों मौफक हालता पैदा हो जान ता एहे राज पला विच ही तठ जान दे हन मौफक हालता दे पैदा हो जान ते दबिया अते शुपिया होईया ताक्ता मौका ताड के एक दाम उठ खड़ों दिया हन अते इना ताक्तां दे उबार नाल हवा दा माडा जेहा बुला जेहे शक्ती शाली वाव रोले दा रूप तारलेंदा है की हरान रह जाईदा है इस द्रिष्टी तों जेकर अठार्वी सदी दी सिख जदो जहद दे इते आसनू गौर नाल वाच्चा जावे तां सिख जरनेलां दी सूज बूज आते युद कला नू देख के दांगरे जाई दाए लडाई कदों लड़नी एते कदों लडाई तो बचना जा तलना है इस पैंतडे बाजी दा उन्ना नू अइन अभ्यास हो गया सी की वद नहीं तां कटो कट पंजास आलां दे अर्से दरान उन्ना कोलों शायद ही कोई उकाई होई होवे उन्ना एहे समरथा किसे वग्यानिक सोच राही हासल नहीं किती सी एहे उन्ना उत्ते गुरू दी मेहर दा नतीजा सी अते इस मेहर दे हकदार बनन लई उन्ना नू कठोर जमाईशां विचों गुजरना प्यासी तुसी जेकर राजविंदर सेंग राही वल्लों तेन जिल्दा विच शापियां गदरी बाब्यां दियां अपनियां मौलिक लिखतानू पूराते आंदे के पड़ों ता गदरी बाब्यां उत्ते वी वाई गुरू दी बक्षिश साफ नजर पैंदिये कोरे अनपड हों दे बावजूद उन्ना ने ओहुक रिश्मे कर दिखाए जिन्ना उत्ते कई वार जिकीन करना ओखा लगद उन्ना दी तोलना तुसी उन्ना दे समकली पड़े लिखे अते तीखन बुद्धी दे मालक विद्वन्ना नाल करके देखो तो हन्नू नाब अब्यास द्वारा हासिल होए अंतर बोध अते अंतरीव प्रेर्ना दी ताक्त अते निरोल दुन्यावी विद्ध्या नाल कमाए ग्यान विचला अंतर अपे समझ पैजावेगा पर इस बारे विस्थार विच गल बात अपा अग्ये चलके करांगे अपा दुश्मन उत्ते चोट करन लई तुक में मौके दी गल कार रहे सी एहे याद रखना चाहिदा है कि अजे तुक में मौके आम नहीं मिल दे एहे कदे कदाई ही पैदा हुन दे हन कदे दहाक्यां बाद अते कई वेरां सदियां बाद वी इस करके इक वार हत्तों खुंजयां जा खुंजा आया मौका फिर पता नहीं कदो जुड़दा है अते ए वी पता नहीं कि एहे एक जीवन अंदर मुड़ के जुड़दा वी है जा नहीं एहे हाकी दी खेड अंदर पनेल्टी सट्रोक वर्गी गल हुन दी है जो रबसबबी ही मिलदा है इस करके इनकलाबी ताक्ता उत्ते इस मौके दा जिनना हो सके लाब ठाउन लई पारीदवा हुन दा है इत्यासिक तजारबे विच्चों एहे आम सचाई सामने अंदी है कि जेडे अग्वने काट त्यारीदा बहाना लाके बगावत नू किसे वद बैतर मौके तक मुल्तवी करंदी वकालत कीती अते अपने आपनू बगावत दे करम नालों अड़ कार लिया उना लेई जिन्द पंजाब अंदर नकसली लेहर अंदर ले इक वर्ग ने उन्निसो स्ताट ठाट विच्च कट त्यारी दी दलील देके आपने आपनू हथे आरबांद कारवाईया नालों अलग कर लिया सी अते पूरी त्यारी करके ही हथे आरबांद संगार्ष विडण दा कार्ज मिथया सी पिशले पंताली सालांतों उहो त्यारिया करदे करदे बुड़े हो गए हान कई ता मर्न के नारे वी पहुंच गए हान पर ना नौ मन तेल होया ते ना रादा नची गदर पार्टी दो सालांतों पार्थी अवासी अंदर लगातार एहे जोरदार परचार करदी आ रही सी कि जांग शडंदी सूर्त विच जदों अंग्रेज कसूती हालत विच फसे होनगे उदों उन्ना उत्ते फैंसला कुन वार करंदा सुनेरी मौका होवेगा अमल गवा है कि अमरीका कनेड़ा अते टापुआं अंदर गदर पार्टी दे इस परचार नूम लोकां वलों बेहद कबूल मां हुंगा रा मिल्या सी लोकां दे मान पूरी तरा बाण चुके सान इस करके जदों जांग साचमुच शुरू हो गई सी तां गदरी आगुआ ले आपणियां एलानियां पुजीशना तों पिछे हटना सौखा नहीं र्या सी अते अजेहा करना ठीक भी नहीं होना सी गदरीयां दे वतन नूँ चाले 25 जलाई उनिसो चौदानू जांग शेड़ पैन दे चांद कूद दिना बाद ही पांज अगास्त दे गदर विच पार्टी वल्लों अंगरेजी राज वरोद एलानी जांग दे सरलेख हेट देश वास्यानू बदेशी राय दे वरोद बग गावत करन ले कमर कसे कर लेन दा खुला सद्दा दे दिता ग्यासी इस सद्दे ने अमरीका कनेड़ा अते टापूआ विच रेंदे सिखां अंदर जोश दी लैर पैदा कर दिती अते उन्ना ने अरदासे सोद ले अते खत्रेयां अते आफ्तां दी रती परवार ना कर द्य फोरी जथे बनाके समुद्री जहा जारा ही पंजाब नो वहीरा कातलिया 9 अगस्त नो फिरोज नो अते 10 नो सेक्रामेंटो दे शेरां विच होए पर्मे जलसे आंतों सिखा अंदर अंग्रेजी राजवरुद लड़न दे व्यापक रो अते जजब्यांदी साफ चलक मिल दी सी उस रेले कैलिफोर्निया अंदर मुश्किल नाल शेक हूँ हजार हिंदोस्तानी सान अते सेक्रामेंटो दे जलसे विच पांज हजार लोग होम हमा के पहुंचे सान पार्टी ने सब हिंदियानू नो नवंबर दे पहले हफ्ते तक देश परत जान अते उथे जाके पिंडा विच परचार करके लोकानू अपने नाल रलाउन दिया हदाईतां कीतिया पाई करतार सिंग स्राब्बा दे पैरां थलेतां जांग शिड़ पैंदी खबर सुन दियां अग मत चुठी सी अते उखो पार्टी दे बकाईदा फैंसले दी उडिक करे बिना ही फोरी पंजाब ले रवाना हो गया सी ह्रीश पूरी वर्गे विद्वानानू पाईस राब्बा दा एहे कदम बे सबरी चो निकलया मालूम हुंदा है पर अब्या आस्तों कोरे होन करके उन्नानू पाईस राब्बा दी इस बे सबरी दी असली सामज नहीं पै जदो जांग शेड चुकी सी अते बरतानवी हकूमत पार्त विच्चों किसे वेलेवी पार्ती फोजियानू मद एशिया अते युर्प दे मोर्चयां उते जान दे फुर्मान जारी कार साकदी सी ता गदरी बाब्यान ले एक एक पल कीमती हो गया सी ओहो एक देन तांकी एक शेड वी जाया नहीं करना चाओंदे सान इस तदी नेही पाइस रब्बानों फोरी देश परतनले उतेजित कीता सी होर एहे उस दा शोहर पाना नहीं सी नाले पार्टी अंदर पहला ही इस बारे आम सैंती हो गई सी की जांगदा एलान हुंदें ही एक दम देश नू चाले पाधते जान अठाई जलाई दे हिंदोस्तान गदर वीच देश पकतानू खुला सदा दे दिता ग्या सी की योर्प वीच जांग शिड देश नू चाले पाई जान इस करके युगांतर आश्रम विच होई मीटिंग मेहज रसंपूर्ती ही सी दिला विच फैंसले पहला ही हो चुके सान दिली वलवलें दे जोर्णाल लाडन बाले लोकां ले दिला विच ले फैंसले ही असली हुंदे हन अते इन्ना दी एमियत वी दिला वाले ही जान साकते हन कुझ हफ्तें अंदर ही सिखाने हजारां दी सांख्या विच पंजाब वल चाले पादते सन थोड़ी गिंटी विच गैर सिख हिंदू अते मुसल्मान भी पंजाब ले रवाना होई परवड़ा हिस्सा सिखान दा ही सी अलग अलग अंदाज्या अंसार वक्ष वक्ष थामातों शेतों लेके आठ हजार तक पंजाबी प्रवासी पारतंदर दाखल होई एहे सारा अमल निरापुरा आप महारा नहीं सी जिमे की कुझ विद्वान अलोचका ने लिख्या है एहे सोची विचारी रण नीती अते जोजनादा हिस्सा सी वक्ष वक्ष अगुआ दियां बकाइदा विशेश ड्यूटियां लाइया गिन्यासान अंग्रेज हकूमत विरुद देश पाकतांदी जांग दा असली मैदान क्यूकी पंजाब ने ही बनना सी इस करके पार्टी दी लीडर्शिप दे वड़े हिसे नू पंजाब जान अते उथे जाके बगावत जथे बंदकारन दी जिमेवारी सौंपी गई सी पार्टी दा परदान दोन्नों मीत परदान खजानची अते होर प्रमुख अगू जिमेकी पाई हर नाम सेंग पाई निदान सेंग चुगगा अते कुझ होर पार्ट ले रवाना हो गय पार्टी देश कत्तर पाई संतोक सेंग तर देवनू कुझ समय ले अमरीका अंदर पार्टी दा काम चुलाओं ले शाड़ देता ग्या सी कुझ चेरबाद उनना नेवी मलाया सिंगापुर चले जाना सी अते उत्थे हिंदियां आते पार्टी फोजियानू बगावत ले तयार कारना सी पाई पगवान सेंग जपान फिलपायन चीन अते काटां ते हौंग कांग जाके उत्थों देश वासियानू त्यार करके देश पे जंदी जिम्मेवरी सौंपी गई सी पाई सोहन सेंग लाल पाठक दी ड्यूटी स्याम विच्चों दी होके बर्मा जान दी लाई गई जित्थे उन्ना पारती फोजिया नाल संपर्क कायम करके उन्ना नो बगावत लई त्यार करना सी मौलवी बरकत उल्ला बारे एहे फैंसला होया सी कि ओहो अफगानिस्तान जाके उत्थों दे बाजशानों गदर दी हमायत करन लई प्रेरित करन अते सरहत दी पठाना दी फरंगी वरोद चाल रही लहर दी तांद गदर लहर नाल जोडन खुल्ले पर चार बारे प्रशन सुने देशनों परतन वाले गदरी जित्थों वी तुरे बकाईदा जेकारे गुंजा के तुरे आते रहां विच भी ओहो जहाजा अंदर आते बंदर गाहां उतते खुल्लम खुला पर चार कर दे रहे जिस करके उना चों बोत्यानू देश अंदर दाखिल होन तो पहला ही बंदर गाहां उतते गिरफतार कर लिया गया सी की इस तरह टोडव जाके तोरना अते रहां विच खुला परचार करना उन्ना दी बजरपुल नहीं सी की यहे चंगा नहीं होना सी की ओहो चोपच पीते लुक में टंग ना देश अंदर दाखल हुंदे ते इथे आके अंदरों अंदरी बगावत दियां त्यारियां कर दे उत्तर ए ठीक है कि बहुत सारे विद्वान लेखका ने इस गल बदले गदरी आगुआं दी खर्मी नुक्ता चीनी कीती है सरदार जगजीत सेंग अते सोहन सेंग जोश जिन्नाने वैसे गदरीयां दी अंतर राश्ट्री हालतां दा फाइदा लेंदी सोच अते रणनीती दी प्रोडता कीती है पर उन दे विचारन सार गदरीयां वल्लों राहां विच खुलम खुला परचार करना गुप्त त्रीक्या नाल हते आरबांद बगावत करन दे मन्तव दे काई दे कनुना दी खिलाफ वर्जी सी जिस नाल लेहर नू पारी नुक्सान उठाउना प्या सती नजर नाल देख्या एहे गल द्रोस्त जाब दिये पर इस मामले नू सती नजर नाल नहीं समझा जा साकदा सती द्रिष्टी दी अपनी सीमा हुन दिये आम सूज वांग ही एवी वर्तार्यां दे अंतरीव तक नहीं जान दी इस करके एहे साच दा पलेखा पौंदी होई वी साच नहीं हुन दी इत्थे ई एचकार दी कही होई गल फिर चेत्ते आउंदी है कि कोई इतियास कार उन्ना चेर सही इतियास नहीं लेख सागदा जिन्ना चेर ओहो उन्ना लोकां दे मना नाल नहीं जुड़ पौंदा जिन्ना बारे ओहो लेखरेहा हुंदाई 19 सदी दे रूसी शाकार लेखक चिन्तक अलेक्जेंदर हर्जन ने इक था लिख्याए किसाननू लोकां सामने उन्ना दे सुप्णयानू उन्ना नालू भी 32 तांगनाल पेश करना चाहिदा अते इन्ना नू रेखा गनेत दियां थ्योरमा वांग नहीं समझाओना चाहिदा हर्जन ने एहे बहुत वड़ी गल कीती है लोकां दे सुप्णयानू सामझना उन्ना दे मना नाल जोड़ना उन्ना दे सुखंपावानू सामझना है गदर लहर उत्ते टीका टिपनी कारनवाले विदवाना दी सीमा एहे कि उहो गदरियां दियां सर गर्मियानू हते आरबांद बगावत बारे आम अते मुर्दा सिदांतां जो उन्ना किताबां विच्चों पड़े हुंदे ने दी रोशनी विच राखक के आंगदे पड़ चोल दे हान जोदो की गदरियां ने अजे हे सर व्यापी सिदांत नहीं पड़े सान अते उन्ना नू रोशनी किसे होर मंडलतों प्राप्त हो रही सी ओहो तारकशील ग्यान दी बजाए अपनी अंतर प्रेरना दे बलबूते ल गदरी बाब्यां दी पर चार शेली दा मसला तक की नहीं इसनो गदर लहर दी विशेष्ता नाल जोड़ के ही समजा जा सकता है अते गदर लहर दी विलकंता अते विशेष्ता नू समझन लई इस दा पार्त दी अज़ाधी दी लड़ाई दी मुखतारा पाव राश्ट्रवादी लहर नालों नखेडा करना जरूरी है सत्वा खांड गदर लहर दा राश्ट्रवादी लहर नालों नखेडा पावे जारा तौर ते गदर लहर अते राश्ट्रवादी लहर दोमा दा निशाना इको सी देश नू बरतान मी गुलामी तों अजाद करोणा पर दोमा दे अजादी दे संकल्प अते इस पिछे काम करदे जज़बे दी तसीर विच बुणयादी अंतर सी जीनु राश्रवादी लहर किहा जान्दा है ओहो मुख रूप विच पार्त दे पड़े लिखे मद वर्ग दी लहर सी एहे वर्ग मुख रूप विच शेरी सी अते समाजी बंतर देलिहा आजनाल लागपग समुचे रूप विच उच वर्गी अते उच जाती सी इस वर्ग दे एहे तिन्नो लशन पड़े लिखे शेरी अते उच वर्गी उच जाती होना बहत महत पूर्ण हन्द इस तों इस दी विचारता रा आते राजनीती दा खासा सामजन विच मदद मिल दी है प्रशन पर गांदी दी अगवाई हेठ राश्रवादी लहर विच पेंडू खेत्रां दी विशाल जनता अते देश दी वसो दे गैर हिंदू अते दलित वर्गांदी वी परमी शमूलियत हो गई सी फिर इसनों मुख रूप विच पड़े लिखे शेरी अते उच जाती हिंदू वर्गांदी लहर केंडा उचित के में है कि इसनों देश ने सारे वर्गांदी सांजी अते तारम निरपाख लहर केंडा वाद ठीक नहीं इहे तुसी एक एहम सिदांतक नुक्ता उठायाए किसे वस्तुनों वर्टारे दा पारू खासा सामजन वास्ते इस दे दो अंगां इस दा केंडरी पाग जिसनों इस दी गिरी जांतुरा किहा जा सकदाए आते इस दी बारी कन्नी विच्चन खेडा करना बहुत एहम हुंदा है किसे वस्तू दा पारू लशन इस दी बारी कन्नी तो नहीं इस दे तुरे तो निरदार तो नहीं इस अंदर लिग गिरी तो पशानें जांदाए किसे लहर दा विशलेशन कार्ण वेले जेकर इस नेम दी पालना नहीं कीती जान दी ता इस दा ठीक खासा नहीं बुजया जा सागदा इत्यासिक द्रिष्टी तों देख्या जावे ता राश्रवादी लहर दा मुड उन्वी सदी वीच बंगाल दे हिंदू चिंतका सुदा अराने बन्या सी राजा, राम, मोहन, राय, ईश्वर चांद, विद्या सागर दवारका नाथ टैगोर अते उस दा पुतर दवेंदर नाथ टैगोर सारे बंगाली समाज अंदर उचे रुत्वे दे मालक ब्रह्मन क्राणे विचों सां उनने पार्त अंदर राश्रवाद दी बुण्याद रखी, इस विचों बंगाल अंदर जुजारू हिंदू राश्रवाद दा जानम होया जिस दा मोड़ी अरविंदो कोश सी इस दा उदेश हिंदू समाज दा सैनिकी कर्न करना, हिंदूआ अंदर सैनिक मान सिक्ता पैदा करना सी बंकिम चंदर चैटरजी दे नावलाँ दा मुख थीम एही सी इस दी प्रेर्णा नाल बंगाल अंदर उन्मी सदी दे आंत अते वीमी सदी दे मुडविच क्रांतीकारी राश्रवादी अंदोलन दीतारा परगट होई जिसने देश-देश मुचे राजसी वातावारनुत्ते असर पाया पार्त अंदर राश्रवादी जेडी वीतारा जां उपतारा परगट होई नरमदली सी जां गरमदली उदार पंथी सी जां क्रांतिकारी ता रमनेर पाख सी जां कटड हिंदु राश्रवादी सजे पक्खी सी जां खबे पक्खी सी सबने मूल रूप विच मुडले बंगाली चिंतकां सुधारकां वल्लों सिर्जे बुणयादी सिदां तक चौक्टे दीही परकर्मा कीती इस दी विचारतारा चिन अते नारे देश दे समुचे हिंदू उपजाती वर्गां अंदर मकबूल हो गए किसे कलपना शील कलाकार ने पार्ती राश्रवाद दे संकलप अते लैर नू चिनना रूपकां दे जरिये दरसोंद्यां पार्त दी अजादी नू सवराज मंदर दी संग्या दिती है इस मंदर वल जा रहे क्रिशन दे राथदा सार्थी महादमा गांदी है पंडेत जवाहरला नेरू अते स्वाश्चंदर बोसुस दे साथी हन पार्ती समाज दे गैर स्वर्न जाती अते गैर हिंदू वर्गां दे अगू राथ होते फुल वर्सा रहे दिखाए गए हन इस चितर तों पार्ती राश्रवाद दा हिंदू परदान अते स्वर्न जाती खासा स्वै उजागर हुंदा है उच जाती वर्ग अगवाई कर रहे हन अते दूसरे वर्गानू उना दी जैकार करन दा कार्ज सौंप्या गया है पामे पड़े लिखे हिंदू बुद्धी माना दे जरिये एहे लाग कुझ हाद तक गदर लहर अंदर भी प्रवेश कर गई सी पर फिर भी गदर लहर दी केंदरी तारा इस लाग तों वड़ी हाद तक सुर्खरू रही ताक्त वर विचार तार्क प्रवामा अते दवामा दे बावजूद सिख गदरी बाब्या ने अपनी अंथर मुखी विशेश्ता अते विलखनता नू जर्ब नहीं सी ओन दित्ती इस दा ठोस इजहार हेठा दिते रूपा मिच होया दो अड़ अड़ वर्ग तेन सौ दे विचकार दसी गई है एहे लगपग सारे दे सारे हिंदू सान अते बौते बंगाली सान दूजे वर्ग बारे साब नूई पतै ओहो पंजाबी पेंडू किसान सान जिनना विचो 95 फीज दी सिख सन इनना वखो वखरे वर्गां दी गदर बारितारना इको जही नहीं सी अलग अलग सी सिखां दी होर बंगालीयां दी होर पंजाबी हिंदूआं दी होर हर वर्ग दा अजाद्धी दा अते नही गदर दावी संकल्प आपो अपना सी इस तों दोना वर्गां दा जथे बंदी दी बंदतर अते काम कारंदे टांग त्रीक्यां बारे लाम बंदी बारे अते हिंसा बारे अलग अलग नजरिया परगट होया पड़े लिखे शेरी हिंदू तत्ता ने वीमी सदी दे मुडले सालां दोरान अमरीका अते कनेड़ा अंदर अपना काम इंगलेंड दी तर जुत्ते करना शुरू किता सी इका दूका हिंदू स्तानी वद्यार्थिया ने अजादी दे विचारान दा परचार करन ले परचियानों मुख वसीला बनाया रामनाथ पुरी जी डी कुमार तारकनाथ आद ने अपो अपने परचे शापने शुरू किते इह सारे पर्चे अंग्रेजी विच शापदे सान वैसे सारे यां देते आन दा केंदर बिंदू सेखे ही सान इस करके इना हिंदू देश पागता ने सिखा अंदर परचार करली वैनकूबर दे गुर्दवार्यानू अड़ाबनाया पावे गदर पाटी ने भी अपना अखबार गदर शापन दा फैंसला कीता पर ओहो अखबार दे रोलनू होर तणा चितव दे सन उन्ना दा सारा दा रोम दार अखबार उत्ते नहीं सी उन्ना दे विचार चौक्टे अते कार्ज जोजना अंदर अखबार दी पूमी का सिमत सी बबापकणा ने इस दी व्यक्यां करदयां लिख्या है कैलिफोर्निया दे हिंदियां विच अखबार निकलन परवी जागरिती दे होर चेन नजर नहीं सन्नाओं दे अखबार लोकानू उबार सकदा सी परकरनी दे पैपाउन अते जथे बंद करना अखबार दी समरथा तो बार सी ना ही कदे कदाई शेर जान नगर विच एकाठ कार शड़न नाल एहे काम पूरा हो सकदा सी बाबा जी दियां इना सत्रा विच बहुत डूंगे अर्थ शुपे होय हन एहे पड़े लिखे शेरियां दी सोच अथे कार्ज शेली दी काट मी पड़ चोल है जेडा वर्ग लोकानू करनी दे पहे पौणते जथे बंदकार्ण दे कार्ज बारे दिलों गंबी इरते सोहर्द नहीं ओहो बाबा पकना दे इस कथन दी एहमियत नहीं पशान सकदा पड़े लिखे शेरियां दे मना अंदर इहेता आरना पक्की वसी होई सी की पड़े लिखे बंदयां दी साहिता तो बिणा पार्थ अजादी प्राफ्त नहीं कार साकदा इस करके गदर पाटी दा मोड बनन वेले पाई पर्मानांद ने अपने वर्ग दे विचारां दी तरजमानी कार दे होई वाद जोर इस गालते दिता सी की साननू पार्थ तों पड़े लिखे नौजवान वदे आर्थियांनू इत्थे मगवान दे मन्तवनाल कुझ पर बाबा पकना अते होरना ने इस तजवीज दी प्रोडता करंतों इनकार कर देता सी निशानना अते साधन सांज अते पाड़े सरसरी नजर नाल देख्यां दोमा वर्गां विचकार निशानने दी जो सांज दिखदी सी ओह मुकमल नहीं सी दोमे वस्तिवाद दा कर देसान पर इस विरोध बारे दोमा वर्गां दा नजरिया वक्खो वक सी सिख गदरिया वलनों बस्तिवाद दा विरोध किसे सोडी राज सी विचारता राजा राज सी स्वार्थ विचो नहीं इनसाख दीपावना विचो पैदा होया सी एहे ब्राबरी अते जमूरियत दी स्पिरिट दा जेडी उनने सिखी तों विर्षे विच ग्रहन किती सी समकाली दोर अंदर ठोस राज सी इजहार सी एहे जुल मते बेन साफी विरोध लड़न दी सिख प्रमप्रा दाही जारी अमल सी दुजे बनने पड़े लिखे उच जाती हिंदू वर्गां वलनों ब विरोध इनसाफ दीपा आवना विचो नहीं अपने सोडे राज सी स्वार्थ विचों कीता जार्य हासी इस वर्ग कोल जोल मते बेन साफी विरोध लड़न दी अपनी कोई प्रेर नामई विरासत नहीं पैसंतोख सेंग केंदे हान की जोल मते जबर्दा टाकरा कार्न वास् पहली लोडी दी शक्ती है जिस वर्ग ने सदियां तक मनुखता देव डेह सेनू मनुख सामजन तो ही इनकार करी रख्या अते इना दलित्ता वर्गां उत्ते निरंतर हजारां सालां तक अनमनुखी अते वैशी जोलम टाए उस दे हिर्दे अंदर पारुपकारी बिर्ती के में पणप साकदी है इस बिर्ती दी अन्होंद विच जोलम अते बेंड साफी विरोध उस दे पाव किन्ने वी सच्चे सुच्चे हो साकदे हन इस करके उच जातिये हिंदू वर्गावलनों बस्तिवाद दे विरोध अंदर राजसी स्वार्थ प्रदान सी इना दा मुख सरोकार राजसी सत्ता हासिल करना अते इस दा अपने सोडेता अर्मिक सब्याचार्क आर्थिक अते राजसी हिताले इस्तेमाल करना सी राजसता दी वर्थों मुखी पलाई वास्ते करना इना वर्गावलने विर्ष से अते सुबादा अंग नहीं पर इना वर्गावलने अपने कप्टी चरितर अनुसार इस राजसी स्वार्थ नूराश्ट्रवादी विचारता रादा मनमोहक जामा पहनाया प्रशन जे कर तोहड़े इस निर्णे नू कोई जाना हिंदू विरोधी तो सबादी पदाईश केंदा है तोहड़ा इस बारे की प्रतिकर्म होवेगा उत्तर कैन उता कोई जो मर्जी कह सकता है पर तरक बड़ा स्पष्ट है की जात पती विचारता रा अते इंसाफ दी पावनादा सुमेल हो सकता है तुसी पार्थी राश्ट्रवादे जन मते विकास दे समुचे अमलुते पड़ चोलवी चाती मार के देखो राश्ट्रवादे मोड़ी बंगाली चिंतकां ते सुधारकां अते उन्ना दे वारसां विचों किसे नेवी जात पती प्रवान्दत अते वर्न पेद दी विचारता रानू स्पष्ट रूप विच रद नहीं सिकीता उन्ना दासुदारां बारे संकल्प वर्न आश्रम तरम दे चौक्टे तों पार नहीं गया इस दिया के रिया अंदर ही कौमदा रहा डक्टर अंबेद कर हिंदू रैबरा नू वंगारदा रहा की कोई हिंदू जात पाती प्रवान्द नू मंजूरी अते पवित्तरता बक्षन वाले तरम ग्रांथा नू राद कीते बिना इस पाप तों सुरुख रू क्यमें हो साकदाई हिंदू रैबरा कोल इस दा ना उस वेले कोई उतर सी ना अज है इस रोश्नी विच्च तुसी आप ही निर्ना कर लवों कि उच जाती हिंदू वर्गावल्लों बस्तिवाद दा विरोध इंसाफ दी पावना विच्चों कीता ग्या जा अपने राज सी स्वार्थ चों जरा डुंगा उतर के सोचों की उच जाती हिंदू वर्गावल्लों वदेशी राज दा विरोध करंदा तार्क योगत अदार की सी जेकर उन्ना दी दलील ए सी के वदेशी ताखताने पार्थ दे लोकाणू गुलामी दिया जंजीरां विच जकड रख्या होया सी ता इन्ना वर्गाणे खोद आप दब्बे कुचले वर्गाणू सदिया तों गुलामी दे बंदना विच नूर रख्या होया सी जेकर उन्ना वर्गाण दी दलील एही सी की बर्तानिमी हाकम पार्थ दे लोकाणू उत्ते वैशी जोलमते अत्याचार कर रहे सान ता एहे वर्ग खोद दलित वर्गा नाल केडी काट गुजार रहे सान जिन्नेक नौने जोलम एना अखोती उच जातिया वल्लों दलित वर्गा उत्ते सदिया तों टाए जा रहे सान वदेशी हाकम उन्ना नालों वद के हूर केडा उपदर कार रहे सान इस करके एहे गल मननी ओखी है की हिंदू स्वर्ण जातिया वल्लों बस्ती वाद दा विरोध करन पिछे इनसाफ दी पावना काम कर दी सी इस विरोध दा अदार असूली काट नसली वाद सी अंग्रेजां दा विरोध सिर्फ उन्ना देव देशी होन करके कीता गया बाकी होर कोई वड़ा रॉला नहीं सी अजादी दी लड़ाई दे दुरान अते बाद विच परगठ होए उन्ना देश मुचे अमल नू देख लो किते वी इंसाफ सचाई यते इमानदारी दी कोई चलक मिल दी है यद्धार्थ नू तुसबव कहके इस तों सुर्खरू नहीं होया जा सकदा इस दे मुकाबले सीखावलों वड़ेशी राजदा विरोध वड़ेशी होन करके ही नहीं सीखिता गया बाबा सोहुर सिंग पकना दे हेट लिखे कथन तों सपश्ट हुन्दा है कि उनना दे सरुकार किते वड़े यते पवितर सन बाबा जी दे कैन मताबक गुलामी चाहे देश वासियां दी ठोसी होवे चाहे वदेशियां दी आर्थिक होवे पामे राज नितिक अते चाहे पामे तरम्दी आड विच समाजिक उच नीचता जहां गुलामी पैदा कीती जावे एहे सब पापां तों वड़ा पाप है बाबा जी ने किन्नी साफ गल कीती है कि गुलामी देशी होवे जव देशी अते राजसी होवे जाता आर्मिक इन साफ दे नुकता नज अगर तों इस दा एक सार विरोध कीता जाना चाहिदा है इस तरह उना ने इक टांगनाल जात अविमानिया दे दोगले पाण उते चोट कीती है कि एक पासे ता रम्दी आड विच समाजिक उच नीचता दे अमल दी प्रोडता कारनी अते दूजे बनने अजादी ले दा दंब करना बबा पकना ने इस द्रिष्टी तों गांधी वल पहला दखनी अफ्रीका विच बोर युद दे दुरान अते फिर पहली संसार जांग दे दुरान बरतानवी सामराजवादियां दा पाख पूरण दे पैंतडे नू बे असूला किहा है इनसाफ दे तकाजे तों गांधी दे इस पैंतडे नू ठीक कैसकना कती संभव नहीं इस दे मुकाबले गदरी अगुआं डक्टर मथरा सेंग अते पाई ने दा अन सेंग चुगा होराने 1911 विच वड़े खत्रे मुल लेके चीन दे इनकलाव दी सरगर्म हेमायत किती सी क्योंकि इस इनकलाव दा निशाना चीन अंदर जमूरियत दी स्थापना करना सी जड़ा की सिखी दे बन्यादी असूलां दा मेलवां सी गांधी ने जाबरतिर दी हमायत नरोल राज सी स्वार्थ विचों किती सी उसने इनसाफ दा लड़ शाड़ के अन्या दा पाख पूर्या सी गदरी बाब्यां दे नैतिक जगत अंदर अजे हे गांधी मार का दोगले पान अते बे असूले पान लई कोई जगा नहीं सी पोजन समें गैर स्यासी जाट सेख कैदी दलित वर्गां दे कैदीयानू पंगत विच नहीं बैठन दे ता बाबा जी ने इस अन्या दे खिलाफ एकल्या ही मार्न वार्त रख्या सी ओहो पंदरा देन तक मार्न वार्त उते डटे रहे अखेर दिलित कैदीयानू ब्राबर दे हाक मेल जानो प्रांत ही वार्त खातम कीता गया बबा सोहर सिंग पकणा ने गदर पार्टी दे निशानने अते मनुरत दी व्याख्या कारदे हुए के हा सी की गदर पार्टी संसार विच अजादी अते ब्राबरी कायम कारना चौंदी है उस दा ख्याल है कि अजादी अते ब्राबरी मनुख दे जमांदरू हाक हन। किसे नू हाक नहीं सी कि आपने पशु बल अते चलाकी नाल होरना नू गलांब नावे। करें ता मैं पहला शाक्ष होंगा जो डाट के उनना दा विरोध करांगा अते इस वास्ते अपनी जान तक दे दे आंगा। हिंदू वर्गांदी द्रिष्टी यते देशपक्ती दा दायरा अपने देश तक चा इस्तों भी अग्गे अपने वर्ग विशेश तक ही सिमत सी। उनना दी सारे संसार विच अजादी ते बराबरी काईम करने विच कोई रूची नहीं सी। दोमा दे देश पकती देशंकल्प विचकार एहे बुण्यादी अंतर सी। सौडे राजसी स्वार्थ विचों निकलें राजसी अमल निर्शल नहीं हो सकदा। हिसा किताब जोड तोड चलना कुचलना अते चूठ ते दांब इस दे लाजमी अंग होने बढ़दे हन। एहे अटल है अजेहा ही वाप्रया है। बबा सोहन सिंग पकणा ने अपनी आतम कथा विच अपने जाती अनुपवादे अदारते पड़े लिखे शेरी वर्ग दे राजसी किरदार अते विहारुते प्रपूर रोश्नी पाई है। तुसी बाबा जी वलों एक पासे लाला हर द्याल, राम चंदर, पिशोरिया अते, पाई परमाना दल्ल हार वर्गे लोकां अते, दूसरे पासे पाई संतोक सिंग, पाई जवाला सिंग, बाबा वसाखा सिंग, पाई बलवांत सिंग, खुर्दपुर, वर्गे पड़े लिखे शेरी मद वर्गां दा पेंडू किसाना जेडे गदर लहर दी रीड दी हड़ी सान बारे नजरिया आते रवया स्रेष्ट वर्ग वाला सी हरी ईश पूरी ने मन्या है कि अमरीका अंदर जेडे पार्ती हिंदू वद्यार्थी सान ओहो सिख किसाना नू अनपड जाहल अते पेंडूआं दा चोंड सामें दे सान जेडे उनना मताबक सोच दे काट अते जोश वदे रे दिखाऊं दे सी सुकुमार चैटर जी ने स्याम अते पार्त विच बगावत करन लई गए सिख किसाना बारे किनाओनी नफरत परगटाउन्या क्याहा सी जहल आदमी दरजना दे हिसा आवनाल पार्त अते स्याम पे जे गए हन एक ऐसे इनकलाब विच हिसा लेन ले जिस दा कदे वजूद ही नहीं सी जदों सिख हजारां दीत दाद विच सिरांते कफण बन के देश नू तुरपैसान ता इनना शेरी मदवर्गी हिंदूआने आतम हंकार अते पेंडू लोकां प्रती अपनी पुष्टैनी नफरत परगटाउन्यां इकतरा नाल उन्ना दमजा कुडाया सी पुरी ने बाबा प्रिथवी सेंग दे हवाले ना लिख्या है कि जदों उसने हिंदू वद्यार्थियानू बगावद कर्ण वास्ते पार्तले रवानना होन बारे केहातां उन्ना विच्चों इकने मोडवा जवाव दित्ता सी कि वेखो तुसी हिंदोस्तान जाही रहे हो अते इनकलाब उथे तुसी बेशक ही लाय आवों पर उस्तों मगरों तोहाननू सरकार चलाओं लई कुझ सेयाने लोकां दी लोड़ पवेगी फिर तोहाननू साधी लोड़ पवेगी फिर असी आ जावांगे सिख किसाना बारे इस वर्ग दी इस सामज विच्चों उन्ना दी सिखां प्रती उपयोग वादी पहुँच परगट होई 1877 दे गदर दी असफलता तों उन्ना एहे नतीचा कड़्या की जेकर उस वेले सिख फोजां अंग्रेजां दा साथ ना दिंदियां ता इस बगावत नू कुझल सकना अंग्रेजां लई कती संभव नहीं होना सी सावरकर ने 1877 दे गदर बारे जो किताब लिखी सी उस विच उसने एही सिटा कड़्या सी की पविख विच अंग्रेजां वरुद बगावत दी सफलता लई सिखां दा सहयोग लेना अती जरूरी सी श्याम जी क्रिशन वर्मा अते तारकनाथ नेवी सावरकर दी इस तारना दी पुष्टी कीती सी इस करके वीमी सदी दे मुड विच हिंदू कौम प्रास्ताने बर्तानमी राजुरुद लडाई विच सिखां दा सहयोग हासिल करन दी सुचेत सेध अते रण निती अक्तिया इंगलेंड अंदर हिंदू कौम प्रास्तावल्लों इंडिया हाउस्तों चलाईया जान्दियां सर गर्म्या इसे निशाने वाल सेधत सन उन्ना वलों इंगलेंड अंदर कैक्स्टन हाल विखे उचेचे तौरते दसम पाशादा परकाश दिवसमनोना फिर सिखानू रात द पोजनते बलोना अते अखीर विच्च सिख फोजियानू अपने पाख विच्च करंदे मंतव नाल खाल सा पैफलिट जारी करना एहे सारिया कारवाईया सिखानू अपने राजसी मंतव ले इस्तेमाल करंदी सोची विचारी रणनीती दियां कडियां सान। दमोदर सावरकर श्याम जी क्रिशन वर्मा लाला हर द्याल आद हिंदू कौम प्रास्त बदेशा अंदर जाने पशाने ना बन गय सान। ओहो देश पक्ती दे जजबे अते अजादी संग्राम दे चन हो गुजरे सान। प्रशन अपा गदरी बाब्यां वल्लों खुला परचार कीते जान प्रती विदवाना द्वारा परगटाए इतरा जांबारे गल कर रहे सी। गल बात ली तो उन लम्मे नहीं चली गई लग दी। उतर नहीं नुकते नू सपश्ट कर ले कई वार गल बात दा दाइरा खुला करना पैजान दै। दाइरा जिन्ना मर्जी चोड़ा हो जावे केंदर बिंदू ओही रेंदा है। जिन्ना चर असी गदरी बाब्यां वलों खुला पर चार करन पिछे काम कर दे नजरिये नू नहीं पशान लेंदे। उन्ना चर असी इस दी नुकता चीनी दा ठीक हिसा आग किताब नहीं ला सकने। इत्थे समझन वाली एहम गल ए है कि सिख गदरी बाब्यां अते पड़े लिखे शेरिव बाबुआं दी बुण्यादी मसलियां बारे सामज विचकार मत पेदम मूली जां सतेई नई सान एहे बहुत बुण्यादी अते डुंगे सान। दोमा विचकार विचारां दा पाड़ा केवल जथे बंदी दी बनतर ते कामकारन दे टंगां जां लैर दी बुण्यादी मार्ग सेद अते राणनीती तक ही सेमत नहीं सी। दोमा दा जीवन बारे द्रिष्टी कौन अते सदाचार के कदर प्रवांद मूलों ही वखरा वखरा सी। चाल रहे पर सांग विच एहे गल सामजनी बेहद एहम अते जरूरी है कि दोमा वर्गां दा हिंसा बारे नजरिया बौता ही अलग अलग सी। गदर लहर दी इते आसकारी दा साच अते काच पर्खन लई अते अनमतियां दी सामज अंदर ले बुणयाद दी काजनू पशानल लई एहे सारियां गल्ला जाननियां जरूरी हान। अनार किजम अते बंगाली क्रांतिकारी बंगाल अंदर ले क्रांतिकारियां दी मुख टेक पड़े लिखे नौजोन वर्गुते सी। इस करके ओहो पेंडू लोकां दी इन कलाबी योगता विच बौता प्रोसा नहीं रख दे सान। गदरियां नालों उन्ना दा एहे एहम विचारता अरकवखरेवा सी। अंग्रेजी राज दा तक्ता पल्टाओं लेई उन्ना दी योध निती विच्च। जान तक लाब बंदी नालों कुझ कू चोनवियां दले रान्ना अते नाटकी राजसी कारवाईयां केंद्री एमित रख दियां सान। ओहो कुझ मिसाली हते आरबांद कार नाम्या दे जरिये दुश्मन दियां सफा अंदर दैशत दा महौल पैदाकार्न अते इस टांग नाल उस दे हांसले पस्त करन दी सोच राख दे सान। हिंसा बारे इस मात दी मूल जाड पच्मी यूर्प विच लगी होई सी जिस दी तांद अध्योंनिक वग्यानिक संसार्न जरिये नाल जुडी होई सी। सन अठारा सो अड़ताली विच पच्मी यूर्प दे कुझ देशां जिमें फ्रांस, इटली, पर्शिया, आस्ट्रिया अते नीदरलेंड, आद अंदर तानाशाई अते जालम राजां दे विरुद इनकलाबी बगावतां दा जोर चखड चुल्यासी। इनकलाबां दे असफल हो जानु प्रांत यूर्प अंदर एक नमी तर्ज दाहिं सकरुजान पैदा होया, जिसनू अनार्किजम दा ना दिता गया। इस मत देता अर्णियां दा राजसी खेतर अंदर पच्मी ग्यान चिंतन दे केंदरी अदर्श मद यूगी तर्ज दियान। निरंकुष राजशाईयां दा खात्मा करके जमूरी अते गणराजी असूलां ते अधारत अदेवनिक कौमी राजजां दी स्थापना करना दी पूर्ती ले जन तक अंदोलना तों प्रोसा उठ गया सी। उन्ना दा विश्वास सी की उच्चे इनकलाबी अदर्शानू पर नाई कुझ चोणवे सूर में जेकर जालम राजदियां जड़ां उखाड देन दा तहिया कार लेन ता ओहो अपने सिदक अते दलेरी दे बलबूते एहे टीचा हासिल कर सकदे हन। ओहो शावदा नालो कार नाम्या दे कायल सान। उन्ना दा एहे पका मातसी की दुश्मना दे खिलाफ खाली बोलन नालो निगर अमल वद कारगार हुन्दा है। ओहो एक्शन राही प्रॉपो गंडे दे सिदा आत दे मुरीद सान। नेगर अमल तों उन्ना दी मुराद कुझ मिसाली अते नाट की कारवाईया सान। जे में विरोधी तेर दे चोटी दे व्यक्तियानू बंबा नाल उडा देना जां गोलिया नाल पो न देना। अठारां सो क्यासी विच रूस अंदर नरोध्या वोल्या नादी सांस्था दे बंदयाने रूस दे जार नू दलेराना टांग नाल कतल कार दिता सी। इसे तरह 1894 विच फ्रांस दे राश्रपती नू उत्थों दे अनार्किस्टा ने गोलियां मार के पार बुला देता सी पर बंगाली क्रांतिकारियानू सब तों वद इटली दे दो इनकलाबी देशपाकता ग्रैबाल्डी अते मैजीनी ने प्रवावित किता सी एहे देशपाकतापणी निष्ठा दे दलेरी दे आसरे थोड़े जहे सरलाथ सूर्मया दे साथ नाल लड़े हथे आरबांद युद दे जरिये इटली दी खिंडी बिखरी राजसी हस्ती नू एक बजमे अते मजबूत कौमी राज दा सुरूप बक्षन विच काम्याब हो ग पच्छम दे इस हिंसा दे अधिवनिक नुकसे ने उना दे देल मोल एसान उना ने पारतंदर बस्तिवादी राज दा खातमा करके उच जाती हिंदू वर्ग दी सरदारी हेठ अधिवनिक राष्ट्री राज स्थापित करन दा अपना मनपों दा राजसी निशाना हासिल कर ले हिंसा दा एक नुस्खा अजमौना शुरू कर दिता योगांतर अते अनुशीलन समती ना दियां दो जथे बंदियां इस काजनू समर्पित हो गई या पंजाब अते उत्री पार्त दे पड़े लिखे हिंदू नौजवान देश पकता उत्ते बंगाली क्रांती कारियां दी इस राजसी विचारतारा अते अमल कार्ज निती दा तकड़ा असर होया एहे वर्ग विचारतार्क जथे बंदक अते मनोव ग्यानिक पदर ते आर्या समाज अते इस वर्गियां होर्ना हिंदूता आर्मिक लेरां जिन्ना दा टिच्चा पार पहाल कार्ना सी नाल जुड़या होया सी शहीद राम परसाद बिसमल दा इनकलाबी ग्रोप जेडा क कोरी कांड नाल जादा मशूर होया सी अते चंदर शेखर अजाद ते शहीद पागत सेंग हुरां दा इनकलाबी तडा मूल रूप विच उपर दर्साई बंगाली क्रांतिक पर गदर लहर दा खासा आते महाल इस तारा नालों बहुत अलग सी। 1212 विच दिल्ली विखे वायसराई हाडिंग उत्ते बांब सुटन दी वारदार्त उत्ते परगटाई प्रती करम दे रूप विच होया। 1212 विच बदल दिता अते वंदे मातरम गा के कांटियां बद्धी कमरे अंदर नाच के आपनियां पावनावानू परगट कीता। उते जित होये हर द्याल ने अपने कई गरम दलिये दोस्तानू टेलीफोन कीता अते हार बारी योहू केंदा कीत उसी सुनेया है की मेरे एक आदमी ने पार्त विच लाड हार्डिंग नाल की कीता अते फिर इस कटना नू ब्यान करदा। इस कटना बारे अपने उलार मनोपा मादा परगटावा कार द्यां उसने शरीले अंदाज विच लिख्या सी। तेई दिसंबर 1912 दे बामबदी जै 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 उसने उतेजित होके लिख्या की इसने सन्नू नीद चो जगा दिता सड्या बांद हो रहिया अक्खा अग्गे इसने चुन्दे आदेन वाली लश्कोर मारी इसने मयूसी अते गाम देदर म्यान खुशी अते आस दी चरना शेड़ दिती है एहे साड़ा पुनर जीवित होना है हरी इश्पूरी ने इस उते टिपणी कर दिया ठीक केहा है कि परताखत और ते एहे आमल राही पर चार दे राजकतावादी सिदात दी गूंज सी लाला हर द्यालदा बामब दे फलसफे विच बेहद गुड़ा विश श्वाश सी उस दीतार ना सी की एहे बामब ही है जेडा सरकार नो ड्रा के लोकां दे हाक मननले मजबूर का देंदा है मुख गल सरकार नो ड्रोना है अज असी गदरी बाबे कौन सान किताब दे 192 पन्ने पढ़ चुके हैं बाकी दी किताब असी अगले पाग विच पढ़ कर दो